अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi. मैं हूँ आपके साथ अंकित सिंह। कार्यक्रम है chai Par Sameeksha और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में है Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे जी। सर, बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद अंकित जी।
काफी दिनों के बाद हम लोग मिल रहे हैं।
जी जी जी।
सर, देश में हाँ वर्चुअली मिल रहे थे, तकनीक के माध्यम से मिल रहे थे, क्योंकि देश एक भीषण संकट से गुजर रहा था।
अब तक मिल तो रहे थे लेकिन वर्चुअली मिल रहे थे। जी जी।
ऐसे में हम सबको उस प्रोटोकॉल का पालन करना था। सर, आ, हम सब भयंकर महामारी से जूझ रहे हैं, देश जूझ रहा है, विश्व जूझ रहा है, लेकिन भारत में इसके साथ साथ राजनीति भी लगातार चल रही है। वैक्सीनेशन को लेकर राजनीति हुई, उसके बाद आरोप प्रत्यारोप का दौर राशन को लेकर भी दिल्ली में चला, लेकिन अब जो है एक तरीके से कहीं ना कहीं अब बगावत, तल्ख तेवर और नाराजगी का दौर चल रहा है राजनीति में।
जी। जी।
खास करके congress को देखें तो पंजाब में जहाँ कई गुट उसके बटे हुए हैं, jitin prasada भाजपा में शामिल हो गए, हालाँकि कई वर्षों से कयास लगाए जा रहे थे कि वो नाराज हैं, हालाँकि पश्चिम बंगाल में उन्हें प्रभारी बनाया गया, जिम्मेदारियाँ दी गई, लेकिन उनकी नाराजगी को दूर करने का प्रयास नहीं किया गया।
जी।
सचिन पायलट बगावती तेवर दिखा रहे हैं, बोल रहे हैं कि दस महीने से वो वेट कर रहे हैं कि उनके जो मुद्दे थे उसको सुलझाया जाए, लेकिन अब तक नहीं हुआ है। congress क्या निर्णय नहीं ले पा रही है? आखिर congress का जो आने वाली पीढ़ी है वो बिखरती क्यों चली जा रही है?
देखिए, congress की अगर हम कह सकते हैं कि चाहे नीतियों के मामले में हो, चाहे नेतृत्व के मामले हो, congress एकदम शिथिल पड़ चुकी है और शायद पार्टी उभरना भी नहीं चाहती है।
हम्म।
शायद पार्टी चाहती है कि हमको मेहनत ना करनी पड़े, हमको बस कुछ सजा सजाया जैसे प्लेट में थाली में रख के मिल जाता है ऐसा ही मिल जाए तो हम अगर मान लीजिए कि bjp के विरोध में ऐसा माहौल बन जाता है कि लोग congress के साथ आके खड़े हो जाएँ, इसको वोट दे दें, इसको सत्ता में ले आएँ, तो हम सत्ता में आ जाएँ, हम अपनी तरफ से कोई मेहनत करेंगे नहीं।
हम्म। हम्म।
सोशल मीडिया के अलावा कहीं भी पार्टी के नेता सक्रिय नज़र नहीं आते हैं और ख़ास तौर पर जो आप जितने भी लोग पार्टी छोड़कर जाते हैं congress से, अगर आप उनके बयानों का अध्ययन करेंगे तो यही पाएँगे कि सबकी सबकी नाराज़गी ये थी कि हमको rahul gandhi में एक नेतृत्व जो क्या होता है वो नहीं दिखा और वो पार्टी को चला नहीं पा रहे हैं और उसके बावजूद उनको दोबारा से उनकी अध्यक्ष पद पर ताजपोशी की एक जो परिस्थितियाँ गढ़ी जा रही हैं। और आप देखिए जो युवा नेता जो कि उनकी किचन कैबिनेट के सदस्य थे, ज्योतिरादित्य सिंधिया, वो जा चुके हैं और jitin prasada अब चले ही गए।
बिल्कुल।
सचिन पायलट बिल्कुल किनारे पर खड़े हैं, वो कभी भी जा सकते हैं अगर उनको मना लिया गया तो, और वो मानेंगे सीधा मुख्यमंत्री पद से नीचे मांगे मानेंगे नहीं।
बिल्कुल।
और मिलिंद देवड़ा नाराज हैं।
मिलिंद देवरा नाराज़ है।
ऐसे जो उनकी किचन कैबिनेट थी rahul gandhi की, वो तो उनसे नाराज है ही, और जो वरिष्ठ नेता हैं वो कभी भी rahul gandhi के साथ नहीं खड़े थे। वो सोनिया गांधी को यही समझाते थे कि rahul gandhi में वो शायद नेतृत्व दे सकने वाली स्थिति नहीं है।
बिल्कुल।
आप वीरप्पा मोइली को देखिए, इतने वरिष्ठ आदमी वो कह रहे हैं कि विरासत पर निर्भर नहीं रहना चाहिए पार्टी को, जो नेतृत्व दे सकता है, जिसकी विचारधारा में हमारी जो congress की विचारधारा है उसमें उसकी प्रतिबद्धता हो, उसके प्रति प्रतिबद्धता हो, उसको आगे बढ़ाना चाहिए।
हम्म।
तो congress शायद समझ नहीं पा रही है।
बिल्कुल।
और जी ट्वेंटी थ्री ने आप देखिए कि एक बनाया था जो ग्रुप बना रखा है लोगों ने कि हम congress में सक्रिय नेतृत्व चाहते हैं, congress में जो संगठन के चुनाव हों, जो मनोनयन की जो प्रक्रिया है, मनोनयन की जो एक परंपरा चल गई है वो ख़त्म हो, ऐसे बहुत सारी उनकी मांगें हैं, लेकिन उस पर अब तक ध्यान नहीं दिया गया है।
हम्म। हम्म।
और बार-बार हर बार जो congress अध्यक्ष पद का चुनाव टाल दिया जाता है। अब देखिए कि लगभग ढाई साल के आसपास, सवा दो साल कम से कम हो गया rahul gandhi को अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिए हुए।
टाल दिया जाता है। हम्म। बिल्कुल।
हैरत की बात है कि देश की सबसे बड़ी, सबसे पुरानी पार्टी और जिसने सर्वाधिक समय तक शासन किया, वो सवा दो साल में एक सक्रिय अध्यक्ष नहीं चुन पाई है, अपने आप में हैरत की बात है।
बिल्कुल।
अब ठीक है, आप बहाना कह सकते हैं कि अब ये कोरोना आ गया, ये आ गया, सब काम हो रहे हैं, बड़े-बड़े चुनाव हो रहे हैं, बड़े-बड़े राज्यों में सब जगह हो रहा है, तो आप अध्यक्ष पद का चुनाव तो आप लोगों ने एक ऑनलाइन भी चुन सकते हैं, जो सहमति बनाकर, क्योंकि राज्यों से जो भी नाम आएंगे वो केंद्र में पर्चा भरेंगे, उसके बाद उनमें से अगर किसी को आम सहमति से नहीं होता तो चुनाव होंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये ऐसा नहीं है कि ये कोरोना की वजह से ये चीज़ रोकी जा सके, ये हो सकती थी, लेकिन पार्टी ने बार-बार इसको रोका है।
बिल्कुल।
शायद सही समय की इंतजार में है कि rahul gandhi को हम कब वहाँ पर बैठा दें।
हम्म।
अगर केरल में अगर congress जीत गई होती तो शायद अब तक बिठा दिया होता।
बिल्कुल।
अब अगर हम देखें तो आप जो अभी हालिया विधानसभा चुनाव हुए उसमें congress का निराशाजनक प्रदर्शन रहा, लेकिन congress इस बात पर खुश थी कि पश्चिम बंगाल में bjp जो 200 सीट का दावा कर रही थी वो उसको हासिल नहीं कर पाई।
हम्म। गजब। हाँ।
तो दूसरे के घर में अगर कोई ऐसा घटना हो गई है, हम उस पर खुश हुए, तो वो दिखाता है कि आप रसातल में जा रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि आप जो इन्होंने एक कमेटी बनाई थी सोनिया गांधी ने कि जो विधानसभा चुनाव में करारी हार हुई है congress की, उसका एक अध्ययन किया जाए।
हम्म।
उसमें कौन कौन रखे गए, वो सारे के सारे गांधी परिवार के समर्थक ही थे और उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट किए हुए भी समय हो चुका है।
हम्म।
उस रिपोर्ट का क्या हुआ, क्या कार्रवाई हुई, उसमें क्या था, ये कुछ नहीं आया। अच्छा, अभी आपने देखा कि पंजाब में जो उठापटक हो रही है, एक समिति बनाई गई, उसने अपनी रिपोर्ट दे दी है। तो वो जो रिपोर्ट है वो अभी अध्यक्ष को सबमिट होती उससे पहले वो मीडिया में थी।
हम्म।
आप यही काम अगर आप दूसरी तरफ bjp में देखते हैं, अब खाली उत्तर प्रदेश का ही उदाहरण ले लें, वहाँ बी एल संतोष, राधा मोहन सिंह गए थे। एक जो वहाँ पर हर एक कम से कम सौ डेढ़ सौ लोगों की राय ली गई वहाँ पर, विधायकों की, मंत्रियों की, पार्टी के पदाधिकारियों की, संघ के नेताओं की।
हम्म।
क्या अब तक किसी को पता है कि उस समिति में आ, क्या चर्चा हुई या उस समिति ने अपनी जो रिपोर्ट सौंपी उसमें क्या था?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
सिर्फ अटकलें हैं।
हम्म।
तो ये फ़र्क है कि वो शायद ज़्यादा मीडिया प्रेमी हैं और वो bjp वाले कम से कम जो मंथन करते हैं वो मीडिया में नहीं लाते, वो वहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि शायद congress को भी बहुत कुछ सीखने की, बहुत कुछ करने की ज़रूरत है।
हम्म।
ख़ासतौर पर एक सबसे ज़्यादा अनुभव रखने वाली पार्टी का जो वर्तमान नेतृत्व है वो विफल नजर आ रहा है।
हम्म।
और अगर लोग छोड़ के जा रहे हैं और congress के नेता ये कहते हैं कि जिसको जाना है वो जाएगा, तो ऐसे तो पार्टी ख़त्म हो जाएगी, पार्टी खाली हो जाएगी।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ सर, जाहिर सी बात है अभी पंजाब में भी स्थिति सामान्य नहीं है। अगर अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह ही congress के लिए एक तरीके से सीएम फेस रहते हैं तो सिद्धू वहाँ पे भी बगावती तेवर अपना सकते हैं। और अभी पोस्टर वॉर शुरू हो गया है, मीडिया में खबर आई कि कैप्टन पे ही भरोसा है congress को उसके बाद से। लेकिन सर भाजपा भी इससे अछूता तो नहीं है। उत्तर प्रदेश में देखिए क्या चल रहा है। आ, भले ही पार्टी की ओर से कहा जाए कि इंटरनल मीटिंग्स हैं, लेकिन ये खबर तो आ ही गई ना कि कहीं ना कहीं वहाँ पर yogi adityanath को लेकर सब कुछ सामान्य नहीं है। इसके अलावा सर मध्य प्रदेश देख लीजिए, हिमाचल देख लीजिए, कर्नाटक देख लीजिए, इवन त्रिपुरा, मणिपुर, तमाम ऐसे भाजपा शासित राज्य हैं, वहाँ पे भी अटकलबाजी लगातार हो रही है नेतृत्व परिवर्तन को लेकर। तो कहीं ना कहीं भाजपा में भी स्थिति तो सहज दिखाई नहीं दे रही है।
देखिए, इसमें खाली bjp शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों को हटाने की चर्चा चल रही हो या उनके खिलाफ बगावत की चर्चा चल रही हो, ऐसा नहीं है।
हम्म।
अगर आप देखेंगे, चाहे हम congress की बात कर रहे थे, छत्तीसगढ़ में आप देख लीजिए, पंजाब में आप देख लीजिए, राजस्थान में तो सार्वजनिक ही है सब कुछ।
हम्म। हम्म।
तो ये देखिए, कोरोना का जो समय रहा है, कोरोना काल में हर सरकार की जो छवि है वो प्रभावित हुई है, क्योंकि महामारी ने एकदम से जो अपना रौद्र रूप दिखाया था उसमें सभी जो सरकारें थी वो तत्काल उसको उस पर काबू पाने में विफल रही थी, क्योंकि जो हमारी स्वास्थ्य ढांचा था उसमें इतना काम नहीं किया गया था पिछले अगर पचास साठ वर्षों में कि वो उसको झेल पाए।
बिल्कुल। हम्म।
इतने सारे जब मरीज एक साथ आ जाते हैं तो हमने देखा कि किस तरीके से लोग तड़प तड़प कर मरे हैं, ऑक्सीजन नहीं मिली किसी को, यहाँ तक कि शमशान तक नसीब नहीं हो रहे थे, ये हालत हो गई थी।
हम्म।
तो ये जो है हर सरकार की, हर मुख्यमंत्री की लोकप्रियता में गिरावट आई है।
बिल्कुल।
अब हर पार्टी में चाहे जो मुख्यमंत्री है उसका कोई प्रतिद्वंद्वी होता ही है, उसका विरोधी पार्टी के अंदर भी होता है।
हम्म।
तो ऐसे मौके की तलाश में सब लोग रहते हैं कि हम उसको हटाकर हम आ सकें उस पद पर।
हम्म।
तो ये स्वाभाविक है लोकतंत्र में और कि आप दूसरे को हटा के आना चाहें, अगर आपके पास नंबर्स हैं तो सब उसका प्रयास करते हैं।
हम्म।
चाहे हम bjp की बात कर लें तो चाहे आप कर्नाटक देख लीजिए, चाहे मध्य प्रदेश देख लीजिए और चाहे और अन्य राज्य देख लीजिए जहाँ पर भी bjp की सरकारें हैं। आपने त्रिपुरा का नाम लिया और बस ठीक है, congress का भी वही है।
हम्म।
जहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक ही पार्टी का शासन है, मान लीजिए कि अब जो खासतौर पर क्षेत्रीय दल हैं, अब डीएमके है, वहाँ पर अभी उसकी सरकार बनी है, टीआरएस है तो वहाँ पे परिवार का ही शासन है, वहाँ पर महाराष्ट्र में गठबंधन सरकार चली रही है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये एक समय है जब लोकतंत्र में होता है कि हर राजनीतिक दल देखता है कि हम कब किसको हटाकर हम सत्ता पा सकें, वही सब चल रहा है।
लेकिन सर एक सवाल इसमें ये ऐड जरूर करना चाहूँगा और इस पर राय भी आपकी चाहूँगा कि क्या भाजपा ने एक ट्रेंड सेट कर दिया? क्योंकि भाजपा के लिए कहा जाता था कि ये अपने नेताओं पे विश्वास करती है, जो नेता एक बार जिसको इन्होंने सत्ता में बैठाया उस पर ये पाँच साल पूरी तरह से भरोसा करते हैं। लेकिन उत्तराखंड में जो कुछ हुआ, अचानक मुख्यमंत्री को हटाया गया, उसके बाद से ये ट्रेंड सेट हो गया कि कभी भी कोई मुख्यमंत्री हटा दिया जाएगा। क्या भाजपा को लेकर तो ये चीजें सामान्य नहीं थी पहले?
नहीं देखिए, पहले तो अगर हम और पहले का इतिहास देखें तो bjp में ऐसे कम ही मुख्यमंत्री थे जो कि पाँच साल का कार्यकाल पूरा कर पाते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
जरा सा लगता था कि छवि प्रभावित हो रही है सरकार की तो bjp मुख्यमंत्री बदलती थी।
बिल्कुल।
दिल्ली में ही हमने देखा कि जब नाइन्टी थ्री में सरकार बनी तो पहले मदन लाल खुराना, साहिब सिंह वर्मा, फिर सुषमा स्वराज आई।
हम्म। बिल्कुल।
ऐसे ही हमने उत्तराखंड में जब उस समय bjp की सरकार थी तो चाहे वो भगत सिंह कोश्यारी रहे हों और निशंक रहे हों, खंडूरी हैं, उससे पहले नित्यानंद थे, तो ऐसे कई सारे एक ही बार में तीन तीन चार चार का बदलने का उदाहरण रहा है।
खंडूरी रहे हो। हाँ।
तो ये बीच में थम गई थी चीज़ें, लेकिन उत्तराखंड का जो मामला था अब उसमें बहुत सारी चीज़ें थी।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट में उनके खिलाफ चला भी गया था मामला, त्रिवेंद्र सिंह रावत के खिलाफ कुछ भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे, हालाँकि उस पर स्टे भी आ गया था, लेकिन फिर भी शायद चुनावी मौसम में राज्य के सरकार के मुखिया पर कोई दाग लगा हो वो पार्टी नहीं बर्दाश्त कर सकती थी, या उसको लगता था कि उससे हमारी छवि प्रभावित होगी, चुनावी संभावनाओं पर असर पड़ेगा, तो मुख्यमंत्री बदला गया। ऐसे और भी बहुत सारे कारण हैं जो मीडिया में चलते रहते हैं, लेकिन कुछ तथ्य नहीं हो तो उन पर नहीं बोलना चाहिए।
हम्म।
और ऐसे ही अगर हम बात करें, अब bjp ने एक बड़ा संदेश दिया है खासतौर पे असम में।
असम में।
असम में देखिए bjp का वैसे इतिहास यही रहा है कि दूसरी पार्टी से कोई आया है तो उसको टॉप पोस्ट वो नहीं देते हैं।
नहीं दे।
और दूसरी बात यह है कि अगर किसी के नेतृत्व में चुनाव जीत जाते हैं तो वो ही नेतृत्व आगे बढ़ाता है। लेकिन इस बार चूँकि नेतृत्व घोषित नहीं किया गया था, तभी से संभावना लग लग रही थी कि शायद सर्बानंद सोनोवाल का नंबर नहीं आए।
हम्म।
और हिमंता बिस्वा शर्मा को मुख्यमंत्री बनाकर bjp ने एक संकेत भी दिया है कि अगर दूसरे दल से कोई प्रभावशाली नेता आना चाहे तो आपको हम मुख्यमंत्री पद या और भी कोई बड़ा पद दे सकते हैं।
ये बड़ी बात है।
अगर आप हमारे यहाँ प्रतिबद्ध रहते हैं, हमारी विचारधारा आपको स्वीकार है, हमारा नेतृत्व स्वीकार है, तो आपको हम आगे बढ़ाएंगे। तो ये एक बड़ा मैसेज गया है।
हम्म।
और जल्द ही अब जो कैबिनेट का विस्तार केंद्र में होने वाला है, मुझे लगता है कि शायद ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी उसमें जगह मिलेगी ही मिलेगी।
हम्म। हम्म।
और ख़ासतौर पे मध्य प्रदेश में इस समय काफ़ी जो उठापटक चल रही है उसको शांत करने के लिए, क्योंकि सिंधिया जो समर्थक हैं, जो उनका भी सब्र का बांध टूट रहा है, नेता तो अपने सब्र का बांध टूटते हुए दिखा नहीं सकते, तो वो समर्थक दिखाते हैं कि हमारा सब्र का बांध टूट रहा है, हमारे नेताजी का अब तक जो उनके साथ वादा किया गया था।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये शायद सचिन पायलट को भी एक मैसेज होगा और भी जो लोग आना चाहते हों वहाँ से, ख़ासतौर पर जो यूथ है।
हम्म।
और अभी आप देखिए, जैसे हम बात कर रहे थे कि सरकारों की छवि की, तो इसमें भी कोई दो राय नहीं कि केंद्र सरकार की छवि भी प्रभावित हुई है। हालांकि काफ़ी काम किए गए हैं, लेकिन फिर भी छवि प्रभावित हुई है, लोकप्रियता में गिरावट आई है, ऐसे बहुत सारे सर्वेक्षण कहते हैं।
हम्म।
लेकिन राजनीतिक दल माहौल को बदलना जानते हैं। bjp का वर्तमान जो नेतृत्व है वो माहौल को पूरी तरह बदल देने में, जल्द से जल्द बदल देने में माहिर है।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो ज़रूर ऐसे प्रयास करेंगे कि सामने वाले का मनोबल कम हो और हमारे जब और जो जनता है वो भी ये देखती है कि कौन इस समय मजबूत है, कौन मजबूत नेतृत्व दे सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो अगर उसके लोकप्रियता में थोड़ी सी गिरावट भी है तो भी वो उसके साथ जाना पसंद करती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो अगले साल 2022 है वो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है।
हम्म।
महत्वपूर्ण इसलिए क्योंकि एक तो फरवरी मार्च में पांच राज्यों में चुनाव हैं, जिसमें कि अगर हम उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, मणिपुर है, गोवा है, उत्तराखंड है, इन पांच में से चार में bjp की सरकार है।
हम्म। उत्तर प्रदेश भी शामिल है।
और अगर हम अगले 2022 में ही मुझे लगता है शायद अक्टूबर नवंबर में हो सकता है गुजरात में है और एक और राज्य में, सात राज्यों में चुनाव है अगर हम देखें तो।
हम्म। हम्म।
तो bjp के पास पांच राज्यों में सरकारें हैं और इन पांचों ही राज्यों से न सिर्फ सरकारें हैं bjp की, बल्कि लोकसभा की सीटें भी सर्वाधिक हैं। तो bjp को 2024 में बने रहने के लिए 2022 में बने रहना बहुत ज़रूरी है।
सर्वाधिक है।
तो bjp के लिए 2022 बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसीलिए वो उठापटक भी करेगी दूसरे दलों में और शायद और तेज़ी से काम भी करेगी।
बहुत ज़रूरी है। हम्म।
तो मुझे लगता है कि 2022 की तैयारी अभी से चल रही है, बल्कि 2024 की तैयारी चल रही है।
2024 की तैयारी चल रही है, लेकिन 2024 की तैयारी mamata banerjee भी कर रही हैं। बंगाल में क्या चल रहा है? जो भी भाजपा में इंपोर्ट किए गए थे वो फ्लाई अवे क्यों हो रहे हैं?
नहीं देखिए वहाँ पर जब अधिकांश जो लोग आए थे टीएमसी से bjp में चुनाव के समय, अधिकांश में क्योंकि वहाँ पे हर दल में जो भी काम कर रहा होता है उसको पता लग जाता है कि उनके बहुत सारे स्रोत होते हैं उसके पास सूचना के लिए, तो उसको पता लग जाता है कि या तो मुझे टिकट नहीं मिलने वाला है या मेरे से न, पार्टी नेतृत्व तो नाराज़ चल रहा है, हो सकता है कि आ, मेरे को इस बार बोल दिया जाए कि आपको बजाय हम किसी और को बना रहे हैं, या मेरे क्षेत्र में अब उस पार्टी की जो लोकप्रियता है वो उसमें गिरावट है तो मैं शायद चुनाव हार जाऊं। तो वो लोग ऐसे थे जिन्होंने एंड टाइम पर अपनी प्रतिबद्धता बदली, bjp में आए। और चूंकि इसमें भी कोई दो राय नहीं कि ठीक है ग्राउंड लेवल पर टीएमसी मजबूत नज़र आ रही थी, लेकिन अगर हम ऊपरी बात करें और ख़ासतौर पे पश्चिम बंगाल के बाहर भी एक तरह का इस तरह का माहौल था कि bjp का ही माहौल बना हुआ था, हर व्यक्ति को लग रहा था कि bjp आने जा रही है, जिस हिसाब से bjp का प्रचार था वहाँ पर, तो उससे भी बहुत सारे लोग शायद भ्रमित हो गए। उनको लगा कि हमको bjp में जाना चाहिए क्योंकि वही इस बार सरकार बनाने जा रही है, तो बहुत सारे लोग आए थे और चूंकि उनकी वैचारिक प्रतिबद्धता नहीं होती है तो अब वो वहाँ पर चले गए हैं। और ख़ास बात यह है कि चुनाव बाद हिंसा ने वहाँ पर जो एक तरह से तांडव सा मचा दिया है, चाहे bjp के जो सपोर्टर हैं, चाहे bjp के जो नेता हैं, किसी पे बम मारा जा रहा है, किसी पे हमला किया जा रहा है, महिलाओं के साथ दुराचार हो रहे हैं, राज्य सरकार मूक दर्शक बनी हुई है। तो और चूंकि ये जो कानून व्यवस्था है राज्य का विषय है, अब उसमें केंद्र सरकार बहुत कुछ कर नहीं सकती है। टीमें चाहे वो एनएचआरसी की चली गई है, महिला आयोग चला गया है, वो अपनी रिपोर्ट देंगे, रिपोर्ट पे कितनी कार्रवाई होती है, कब तक पकड़ा जाएगा। अगर आप किसने किसी की गर्दन दबा रखी है तो उसको तुरंत मदद चाहिए, वो दल आएगा, वो रिपोर्ट देगा, तब उसकी गर्दन छुड़ाएगा, ऐसा तो होता नहीं है।
बिल्कुल।
तो ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनको पता है कि अब हमारा अगर यहाँ पर हम बने रहें तो हमारे लिए शायद पाँच साल गुजारना बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो वो वापस लौटने की अर्जी डाल रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन वापस लौटना इतना आसान होगा नहीं, क्योंकि टीएमसी जिस तरह पिछली बार से ज़्यादा स्ट्रांग होकर उभरी है, उससे लगता है कि शायद खासतौर पे हमने चुनाव के समय भी देखा था कि mamata banerjee ने खुद कहा था कि मीर जाफर चले गए हैं, इस तरीके की बातें और पता नहीं क्या क्या उपमाएं दी गई थी ऐसे दल बदलने वालों को।
हम्म।
तो इतनी आसानी होगी नहीं। और दूसरी बात क्या है कि अगर हम खाली सिर्फ राजीव बनर्जी की बात कर लें तो आप वहाँ से हावड़ा में तो पोस्टर लग गए हैं, तृणमूल congress ने लगाए हैं कि राजीव बनर्जी गद्दार है। तो अब जो चले गए हैं bjp में उनके लिए लौटना इतना आसान नहीं है।
हम्म।
और कुछ जो विधायक थे उन्होंने तो mamata banerjee को चिट्ठी भी लिखी है कि आ, हम आपके बिना नहीं रह सकते हैं, हम मर जाएंगे, आपको ले लीजिए।
हम्म।
लेकिन उसके बावजूद हाँ सोनाली गुहा, तो उन्होंने चिट्ठी में इतनी बातें लिख दी हैं भावुक करने वाली, लेकिन उसके बावजूद टीएमसी को या mamata banerjee को कोई फ़र्क नहीं पड़ा है।
सोनाली गुहा।
तो ये इस बार टीएमसी इतना आसानी से मानेगी नहीं।
लेकिन mukul roy,
हाँ, mukul roy का देखिए मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है कि अब उनके खिलाफ जो मामले हैं उसमें कितनी सत्यता है कि कितना वो सिर्फ राजनीतिक आरोप है, ये तो खैर एजेंसी ही जाने, लेकिन मुझे लगता है कि शायद वो नहीं जाएंगे।
हम्म।
एक प्रेशर पॉलिटिक्स थी, क्योंकि अब देखिए अगर हम तमिल उसमें पश्चिम बंगाल की राजनीति में देखें तो हर नेता में वहाँ पर ईगो है, और ख़ासतौर पे mukul roy ने टीएमसी छोड़ने के बाद से जिस तरह से bjp को मजबूत करने में, bjp को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है, और अब वो विधानसभा का चुनाव भी जीत गए हैं, उसके बावजूद suvendu adhikari अब उनके नेता हैं, तो वो उनको पच नहीं रहा है।
हम्म। बिल्कुल।
तो अब उनका ये एक तरीका हो सकता है कि एक तो या तो मुझे आप यहाँ से निकाल के केंद्र में समायोजित कीजिए।
हम्म।
अब केंद्र में भी समायोजित करने के लिए बहुत सारे अब वहाँ पे bjp को करना पड़ेगा, क्योंकि दिनेश त्रिवेदी तृणमूल छोड़कर आए थे, उनको भी समायोजित करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
mukul roy हैं, वहाँ पर भी केंद्र में भी सब कुछ तो बंगाल को नहीं दे सकते, और भी राज्यों में चुनाव है, वहाँ पर भी उनको देखना पड़ेगा कि किस तरीके से राजनीतिक समीकरण बिठाने हैं, तो कितने लोगों को वहाँ से लेकर आएंगे तो देखना होगा।
बिल्कुल।
तो ये एक प्रेशर पॉलिटिक्स होती है, और क्योंकि एकदम से जो जिस व्यक्ति को आप कल लेकर आए हैं आज वो आपका नेता नियुक्त कर दिया जाए तो वो उनको शायद पच नहीं रहा है, इसीलिए ये सब दिखाया जा रहा है।
बिल्कुल। ये सब राजनीति हो।
क्योंकि विधानसभा का चुनाव जीते हैं इसलिए उनको लग रहा था कि शायद वो उनको मौका मिलेगा।
बिल्कुल। अब थोड़ा महाराष्ट्र की तरफ चलते हैं।
जी जी।
shivsena के लिए जो कल तक सोनिया गांधी सर्वश्रेष्ठ नेता हुआ करती थी, शरद पवार सर्वश्रेष्ठ नेता हुआ करते थे, अचानक मोदी साहब कैसे हो गए?
हाँ हाँ। नहीं देखिए, उसमें कोई दो राय नहीं कि ख़ास तौर पर अगर हम विचारधारा के लिहाज से देखें तो नरेंद्र मोदी और जो बाला साहब ठाकरे, स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे के जो संबंध बहुत अच्छे संबंध रहे हैं, और उस नाते और हम जो प्रधानमंत्री भी हैं वो भाऊ बोलते हैं उसको, uddhav thackeray को, तो एक बहुत अच्छा सहज रिश्ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ख़ासतौर पे हमने देखा था कि जब पिछले साल जब महाराष्ट्र में विधान परिषद के चुनाव नहीं हो रहे थे, uddhav thackeray ने की सरकार जा सकती थी क्योंकि उनको मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ता, उनको छः महीने होने वाले थे कि जब वो किसी सदन के सदस्य नहीं थे।
बिल्कुल। हम्म।
उन्होंने प्रधानमंत्री से आग्रह किया और प्रधानमंत्री ने राज्यपाल को बोला और राज्यपाल ने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिख दी कि आप विधान परिषद के चुनाव जल्द से जल्द कराएं, और वो वहाँ पर चुनाव के जरिए आ गए।
हम्म। बिल्कुल।
अब उनके दोनों के बीच में सहज संबंध है और ख़ासतौर पर इस बार का जो उनका दौरा था राजनीतिक रूप से वो इस समय फंसे हुए हैं uddhav thackeray, और ख़ासतौर पे जो मराठा आरक्षण का मुद्दा है वो ऐसा है कि सिर्फ केंद्र ही हल कर सकता है।
हम्म।
और जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हमारे जो एक संविधान के हिसाब से 50% से ऊपर आरक्षण नहीं हो सकता, तो अब सिर्फ गेंद केंद्र के पास है। जिस तरह से धारा 370 में राष्ट्रपति ने एक आदेश जारी करके धारा 370 को निरस्त कर दिया था, उसी तरह से अगर केंद्र सरकार चाहे तो राष्ट्रपति के जरिए ये काम करा सकती है कि मराठा आरक्षण आप करा दीजिए, इनको जो कह रहे हैं कि आप संविधान में जो लिखा है उसके ऊपर आप जाके कर सकते हैं, राष्ट्रपति का अधिकार है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो अब केंद्र सरकार ऐसा करेगी नहीं। वहाँ पर महाराष्ट्र में bjp ने प्रेशर बना रखा है कि जो uddhav thackeray सरकार है मराठाओं के आरक्षण के प्रति गंभीर नहीं है। केंद्र में bjp का नेता उस पर कोई कुछ बोलता नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि अगर हमने ये मुद्दा छेड़ दिया, अगर हमने आज मराठा आरक्षण की बात में कुछ हेल्प कर दी, तो हमारे लिए खासतौर पे जो हमारे अपने राज्य जहाँ पर हम मजबूत हैं वहाँ पर हम एक नई राजनीतिक आफत मोल ले लेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उत्तर प्रदेश में आ जाएंगे कि भैया जाट हमको दे दो, वो आप हमारा भी आरक्षण कराओ।
हम्म।
राजस्थान में गुजर आ जाएंगे, आप हमारा कराओ।
बिल्कुल।
वहाँ पर गुजरात में पटेल आ जाएंगे, हमारा आरक्षण कराओ, हमारा भी बढ़ाओ, हमारा भी कोटा बढ़ाओ।
बिल्कुल।
और ये जो कोटा बढ़ रहा है, इसमें इस तरीके की बात भी कही गई कि शायद ओबीसी का जो इसमें रिजर्वेशन में उनका जो हिस्सा वो कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा।
bjp का ओबीसी के बीच में बहुत अच्छी पैठ है और ये जो हमने बात करी, चाहे गुज्जर हैं, जाट हैं या पटेल हैं या मराठा हैं, ये तो अपने अपने राज्य में एक सीमित है, लेकिन ओबीसी अगर हम राष्ट्र के हिसाब से देखें तो बहुत बड़ी संख्या है, bjp उसको कभी नहीं खोना चाहेगी।
बिल्कुल। होना नहीं चाहिए।
तो ये एक uddhav thackeray ने वो तो रिक्वेस्ट करी है। दूसरा बात यह है कि ख़ासतौर पे 2022 में मुंबई नगर पालिका और पुणे नगर पालिका के चुनाव हैं, वो दोनों ही पार्टियों के लिए bjp shivsena अभी तक मिलकर लड़ते रहे। और अभी अगर हम देखें वर्तमान की बात करें तो बीएमसी में shivsena का शासन है और पुणे में bjp का शासन है।
बिल्कुल।
तो अब ये जो वहाँ पर महाविकास अघाड़ी सरकार चल रही है, तो ये तीनों में गठबंधन हो जाएगा, नगर पालिका के लिए सीटों का बंटवारा हो जाएगा आसानी से। इतना आसान है नहीं ये बात जितना आसान लगता है कि सरकार चल रही है।
बिल्कुल।
तो ये राजनीतिक रूप से फंसे हुए हैं, इसलिए शायद bjp के पास एक चाहे या तो हेल्प मांगने आ रहे हैं या फिर एनसीपी और congress को डराने आ रहे हैं कि हम उधर चले जाएंगे अगर आप करते हो, तभी वो बोला जा रहा है कि जो देश के बड़े सबसे बड़े नेता हैं, bjp के सबसे बड़े नेता हैं नरेंद्र मोदी, तो इस तरीके के बयान होते हैं। और shivsena ने अपने मुखपत्र सामना में भी जो लिखा है, खासतौर पे जब uddhav thackeray दिल्ली यात्रा अपनी पूरी करके गए, तो बहुत बेहतरीन तरीके से उन्होंने केंद्र की भी तारीफ करी है और भी कई सारी चीज़ें लिखी। तो एक सहज संबंध शायद बनाने की बात है। और uddhav thackeray ने भी कहा है कि हमारे जो ठीक है हम साथ नहीं हैं, लेकिन जो राजनीतिक रिश्ते हैं वो ख़त्म नहीं हो जाते हैं, तो हमारी व्यक्तिगत मुलाकात थी तो उसमें किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए। लेकिन एक बात हमको ध्यान रखनी चाहिए कि uddhav thackeray फरवरी 2020 में जब दिल्ली आए थे तब सोनिया गांधी से ही मिले थे, इस बार नहीं मिले हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन रिश्ते कितने जल्दी बदलते हैं। आप आज से एक से डेढ़ महीने पहले देख लीजिए, यही uddhav thackeray ने ट्वीट कर लिखा था कि मैंने पीएम को फ़ोन किया और पीएम पता चला कि पीएम बाद में बात करेंगे, बंगाल में है।
बंगाल में।
तो रिश्ते कितने जल्दी सहज होते हैं राजनीति में, और तभी कहा जाता है ना, यहाँ कोई किसी का दोस्त नहीं है, कोई किसी का दुश्मन नहीं है।
वही वही।
खैर, अभी हम सबका एक दुश्मन है, वो है कोरोना वायरस। वो गया नहीं है। हम सबको अभी सतर्क रहना है, मास्क का इस्तेमाल करना है, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना है और दूरी बनाकर रखना है। फिलहाल आज के chai Par Sameeksha कार्यक्रम में इतना ही। Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे और अंकित सिंह दोनों को दीजिए इजाज़त। अगले सप्ताह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।